हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने LG W41 Android मॉइलफोन में आप जो फिंगर्प्रिंट लॉक को सेट कैसे कर सकते हैं अपने मॉइलफोन पे और यह फिंगर्प्रिंट लॉक सेट होने के बाद आपके मॉइलफोन की सेटिंग कैसे काम करेंगी आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चले यहां पर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अप साइंट करने आपको नीचे आना है यहां पर आपको औप्शन मिलजागा इसके बाद कलिक करेंगे तो आपका आपको और नीचे की साइड बटन दे रहां और पर आपको सेलेक्ट करना ठीक है आपको अगले पेज में यह आला पेज मिल जाएगा आपको करना है कि आपने मंवाइल फून के बैक साइड पे जो आपका fingerprint sensor होता है उस fingerprint sensor पर आपको जोए ना उंगली से टैप करना इस तरीके से ठीक है किसी भी एक उंगली का यूज करना है और उंगली को tap करना है ठीक है इस तरीके से तो देखिए आपका जो ना fingerprint scan होने लग जाता है और यहाँ पर जब तक आपको tap करते रहना है जब तक यह circle में blue line complete नहीं हो जाती जब तक आपको tap करते रहना है fingerprint add हो जाएगा तो आपको tap करना बंद करना है इसके बाद आपको नीचे done का option select करना है अब fingerprint का पेज आता है इसमें आप देख सकते हैं या पर finger one लिखा हुआ है यानि कि आपका fingerprint इस तरीके से एड हो जाता है fingerprint lock ठीक है अब यह setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको समझा देता हूं जब यह आप अपने mobile phone की screen off होगी ना आपको फोन को unlock करने के लेना सिर्फ आपको इसे setting page open करना है phone का setting page में आपको सबसे उपर सेंटिंग पर सेलेक्ट करना है और यहापर आपको सर्ज बार में टाइप करना है fingerprint ठीक है fingerprint आप यहाँ पर टाइप कीजिए तो आपको नीचे की साइड यह options हो जाएगा fingerprint का security के साथ इसे select करना है इससे क्या होता है आपका mobile phone आपको directly setting page में लेकर आ जाता है और इस setting को highlight करता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को डूंड़ने का आपके mobile phone में